Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा कि कैसे आप अपने YouTube चैनल के लिए कंटेंट स्ट्रेटजी बना सकते हो, राइट। और ये कंटेंट स्ट्रेटजी बनाने के लिए हम यूज करेंगे टोटल पांच टूल्स का, ठीक है। पहला टूल है हमारा गूगल का कीवर्ड प्लानर, ठीक है जी, गूगल एड्स का कीवर्ड प्लानर। और दूसरा टूल है हमारा जिसका नाम है कीवर्ड शीटर, राइट, शीट या शीटर जो भी आप कहना चाहो, कीवर्ड शीटर। तीसरा है यूट्यूब इटसेल्फ, चौथा है Quora, and the last one is answer the public, ठीक है। तो हम ये टोटल पांच टूल्स का यूज करेंगे और इन पांच टूल की हेल्प से हम अपनी कंटेंट स्ट्रेटेजी डिसाइड करेंगे। सबसे पहली चीज जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जो आपका YouTube चैनल है उसका बैकबोन है आपका कंटेंट, ठीक है। देखो, आप फ्यूचर में कुछ भी करना चाहोगे, आप एक ऑडियंस बिल्ड करोगे, उस ऑडियंस को कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो कि आप सेल करोगे, कुछ अफिलिएट्स करोगे, तो वो ऑडियंस आप पे तभी यकीन करेगी जब आपका कंटेंट पावरफुल हो, जब आपका कंटेंट यूजफुल हो, जब आपका कंटेंट बाकी जो कंटेंट है यूट्यूब पे उससे बेटर हो। अगर अभी देखो, बहुत सारे लोगों ने डिजिटल के यूट्यूब चैनल बना रखे हैं, उन लोगों ने किया क्या है, उन्होंने मेरा फेसबुक एड्स का कोर्स खरीदा है और जो मैं फेसबुक एड्स के कोर्स में बता रहा हूं वही बात है वो जाके अपने चैनल पे बता रहे हैं। बहुत सारे चैनल ऐसे मैंने पकड़े हैं। अगर आप ऐसे चैनल बनाओगे तो उसका कोई फायदा नहीं है। क्यों फायदा नहीं है? क्योंकि जो आपकी नॉलेज है, जो आप उस पर शेयर कर रहे हो, वो हमेशा जो मेरी नॉलेज है उससे कमी होगी, क्योंकि आप सीधे मेरा कॉपी कर रहे हो, राइट। बट अगर आप अपने आप में एक एक्सपर्ट हो किसी फील्ड में, आपको खुद उस फील्ड की नॉलेज है, आपने खुद उस जो भी आप क्राफ्ट सिखा रहे हो उसको प्रैक्टिस किया है, देन आप उस पे ओरिजिनल कंटेंट दे सकते हो, ऐसा कंटेंट दे सकते हो जो आप सही तरीके से प्रेजेंट कर सकते हो, राइट। तो कंटेंट हमेशा सबसे पावरफुल है, कोई स्ट्रेटजी काम नहीं करेगी अगर आप कर क्या रहे हो, अगर आप जस्ट कंटेंट कॉपी करके कंटेंट पेस्ट कर रहे हो, ठीक है। ऐसे कंटेंट का कोई फायदा नहीं है। तो अब देखते हैं कि कैसे हम अपना कंटेंट स्ट्रेटजी तैयार कर सकते हैं, आपको कैसे कैसे कंटेंट बनाना है। तरीका नंबर वन जो मैंने यूज किया है, ये सबसे इजी तरीका है। अगेन ये तरीका तभी काम करेगा जब आपको अपने फील्ड की नॉलेज है। ये तरीका क्या है तो बहुत ही सिंपल है। आप या तो एक नोटपैड लो, ठीक है, एक पेन लो, या एक एक्सेल शीट खोल लो, डॉक खोल लो, कुछ भी खोल लो, और से आपकी इंडस्ट्री है बॉडी बिल्डिंग, है ना, आप बॉडी बिल्डिंग के ऊपर चैनल बना रहे हो, तो आप उसमें वो सारे टॉपिक्स लिखो जिस जिसकी आपको अच्छे से जानकारी है, राइट। अगर मैं बॉडी बिल्डिंग की बात करूं तो सबसे पहले मैं लिखूंगा से एक्सरसाइजेस, राइट, देन मैं लिखूंगा सप्लीमेंट्स, देन मैं लिखूंगा फ़ूड, है ना। तो ऐसे मैंने जितने टॉपिक्स हैं उस सब की मैंने ब्रॉड टॉपिक लिख लिया, ठीक है, मेन टॉपिक लिख लिया। अब मैं सबसे पहले क्या सप्लीमेंट्स के अंदर, अब मैं सप्लीमेंट्स के अंदर सब टॉपिक्स लिखूँगा। जैसे पहला मैंने लिखा कितने टाइप के सप्लीमेंट्स हैं, देन मैंने लिखा कौन सा सप्लीमेंट किस चीज के लिए है, तीसरा मैंने लिखा कौन सा सप्लीमेंट अच्छा है कौन सा खराब है, चौथा मैंने लिखा सप्लीमेंट्स के क्या साइड इफेक्ट्स हैं, पांचवा मैंने लिखा कि सप्लीमेंट्स के क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हैं, ठीक है। तो ऐसे आप सब डिवाइड करोगे, फिर मेन कैटेगरी को अलग अलग छोटे छोटे पॉइंट्स में सब डिवाइड करोगे और देन आप उन एक एक पॉइंट्स को पकड़ के उस पर वीडियो बनाना स्टार्ट कर दो। सिंपल स्ट्रेटेजी, कोई टूल का यूज नहीं करना, कुछ नहीं करना है, ठीक है। अब हम दूसरी स्ट्रेटेजी पे चलते हैं जो कि थोड़ी, जिसमें आपको मेहनत ज्यादा करनी है। अब वो स्ट्रेटेजी क्या है कि हम रिसर्च करेंगे लोग क्या कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आऊँगा कहां, खुद यूट्यूब के ऊपर, राइट। और मेरी नीश है बॉडी बिल्डिंग, तो सीधे मैं यहाँ पे लिखूँगा body building, simple body building, right. अब देखो सबसे ऊपर क्या चल रहा है, एथलीन एक्स एक चैनल है, एक वेबसाइट है। अब ये ऐड चल रही है, तो मैंने इस ऐड को खोला। अब इस ऐड पे देखो क्या चल रहा है, तो ये एथलीन एक्स ने बता रखा है चेस्ट वर्कआउट। उसके नीचे आओगे देखो best chest in Bollywood, in body building, four years of natural body building, Arnold Schwarzenegger, my first show, natural body building, देखो body building on a budget, eat for breakfast, Sangram Chougule. और अब देखो यहाँ से एक दो चीजें दिख रही है मेरे को। क्या, पहला एक तो चेस्ट वर्कआउट्स जो नंबर वन आ रही है वीडियो ऑर्गेनिकली, है ना, वो है चेस्ट वर्कआउट। दूसरी अगेन देखो नेचुरल बॉडी बिल्डिंग, है ना। तो दो टॉपिक तो मैंने यहीं से उठा लिया, पहला चेस्ट वर्कआउट और दूसरा मैंने उठा लिया नेचुरल बॉडी बिल्डिंग कि भैया इन दोनों पे मुझे वीडियो बनानी है, ठीक है। और तीसरा देखो बॉडी बिल्डिंग ऑन अ बजट, ठीक है। तो तीसरा मैंने ये टॉपिक बना लिया कि बजट पे कैसे करना है। अब इस पे मैं मल्टीपल टॉपिक्स बना सकता हूं। अगेन आपको कंटेंट कॉपी नहीं करना, ये जस्ट हम एक टॉपिक उठा रहे हैं, इसमें आपको वो चीजें बतानी है जो आपने खुद प्रैक्टिस की हुई है। देखो वो चीज कभी भी प्रीच नहीं करनी जो आपने प्रैक्टिस नहीं की। अब दिक्कत क्या है, यूट्यूब जैसे प्लेटफॉर्म पे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने प्रैक्टिस खुद कुछ नहीं किया, but they are preaching a lot. बहुत लोग हैं कि भैया फेसबुक एड ऐसे बनानी है, और जिंदगी में उनसे एक बार पूछो भैया कितनी एडें बनाई है, तो जिंदगी में उन्होंने टोटल पांच सौ रुपए एड पे खर्च किए हैं, और वो आपको यूट्यूब चैनल के थ्रू ज्ञान बांट रहे हैं कि channel YouTube you know Facebook ad ऐसे बनाओ, फेसबुक एड ऐसे बनाओ। अगर आप गलत किसी को राय दोगे देन That's not going to work. आपका चैनल लॉन्ग टर्म में ग्रो नहीं होगा, राइट। तो हमेशा बात वो करनी है जो आपने प्रैक्टिस किया है, ठीक है। तो सबसे पहली मेरे को क्या चीज दिखी, चेस्ट वर्कआउट। तो एक मैं अब बनाऊंगा यहाँ पे जाके डॉक्यूमेंट, है ना, एक्सेल फाइल। यहाँ पे मैं गूगल डॉक बना रहा हूं, आप कुछ भी बना सकते हो, एक्सेल फाइल भी बना सकते हो। और यहाँ पे मैं लिख लूंगा पहली चीज चेस्ट वर्कआउट, ठीक है। अब मैं वापस आऊंगा और नेचुरल बॉडी बिल्डिंग, ठीक है। तो नेचुरल बॉडी बिल्डिंग, देखो मेन मेन मैं ब्रॉड टॉपिक लिख रहा हूं, है ना। अब मैंने लिखा natural body building, training motivation, अब देखो ये भी नेचुरल बॉडी बिल्डिंग है, है ना, और बॉडी बिल्डिंग ऑन बजट। अब देखो ये बहुत ही जेन्युइन कंसर्न है लोगों का, क्योंकि उनके पास ज्यादा रिसोर्सेज नहीं है, एंड बॉडी बिल्डिंग अगर आप कर रहे हो तो उसमें बहुत रिसोर्सेज की जरूरत होती है, है ना, प्रोटीन, सप्लीमेंट्स, ये वो। और, uh, Indian number one body builder, अभी देखो teenage body building advice, workout motivation, देखो फुल डे ऑफ ईटिंग, है ना, ये भी ईटिंग से रिलेटेड है, तो ईटिंग फॉर बॉडी बिल्डिंग। अब देखो एक चीज देखो, अभी तो हमने पूरी कंप्लीट भी नहीं की। अब चेस्ट वर्कआउट के ऊपर ही मल्टीपल वीडियोस बनाई जा सकती हैं। पांच बेस्ट चेस्ट वर्कआउट के एक्सरसाइजेस क्या हैं, पांच कौन सी मिस्टेक्स हैं जो लोग करते हैं चेस्ट वर्कआउट में, तीन चेस्ट वर्कआउट एक्सरसाइजेस जो आपको हमेशा करनी है, राइट। और कैसे, सपोज आपने भी चेस्ट वर्कआउट किया है और आपने अच्छी चेस्ट डेवलप की है, तो कैसे आपने चेस्ट डेवलप की अपनी, प्लस आप किसी और के चेस्ट वर्कआउट का एग्जांपल दे सकते हो, right. Same natural body building में अलग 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 सीरीज बन जाएंगी। बजट बॉडी बिल्डिंग कैसे बजट करें, कौन से सप्लीमेंट्स लें अंडर बजट, कौन सा फूड लें अंडर बजट। तो अगेन सीरीज ऑफ वीडियोस इन चारों टॉपिक पे हम बना सकते हैं। ईटिंग फॉर बॉडी बिल्डिंग, तो बेस्ट, uh, ब्रेकफास्ट क्या है for body builders under budget, right. और, uh, बेस्ट लंच क्या है for body builders under budget, best dinner क्या है, uh, you know कैसे best chicken recipe for body builders, best mutton recipe for body builders. Again बड़ी सारी वीडियोस यहाँ पे मैं बना सकता हूँ। अब नीचे आओगे तो ज्यादा कुछ है नहीं, अगेन वही है। तो अब एक सिंपल काम करो, अब, अब देखो ये तो हमने देखा बॉडी बिल्डिंग, अब लिखो बॉडी बिल्डिंग इंडिया। अब देखो यहाँ पे अगेन आ रहा है, देखो फुल डे ऑफ ईटिंग, तो हमने पहले ही लिया हुआ है, इस पे हमें बनानी है। अब इस वीडियो को ओपन करो। अब जैसे इस वीडियो को ओपन करोगे देखो अब इधर सजेस्टेड वीडियोस आ रही हैं, क्या रहा है, लो बजट डाइट प्लान, ठीक है। अब ये देखो ये दस बातें जाने बिना प्रोटीन पाउडर कभी मत लेना, ठीक है। तो हमने ये बनाया हुआ है ना, बजट बॉडी बिल्डिंग। अब देखो यहाँ पे प्रोटीन, प्रोटीन लिखो, अब इसके ऊपर वीडियोस बनाएँगे। देखो जिम मिस्टेक्स, ठीक है, तो यहाँ पे ले लो जिम। अब देखो मैं मेन टॉपिक ले रहा हूं, मैं कंटेंट कॉपी नहीं करूंगा, please pay attention, content copy नहीं करना है, मैं एक ब्रॉड कॉन्सेप्ट ले रहा हूं। अब नीचे देखो बॉडी कैसे बनाए, राइट, how to grow या how to build good body. अब देखो यार है ना, how to lose stomach fat, again देखो स्टमक फैट प्लस एक काम और कर सकते हो, देखो जैसे इस बंदे के चैनल पे जाते हैं, इस बंदे का चैनल खोलते हैं, इस बंदे की वीडियोस देखते हैं, ओ हो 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 हो, ये जाते हैं वीडियोस पे और सॉर्ट बाय मोस्ट पॉपुलर। अब देख लो कि सबसे पॉपुलर वीडियोस कौन सी हैं। ये देखो no gym full body workout at home, कि घर पे कैसे एक्सरसाइज करें। ये मेन एक टॉपिक निकल के आ गया ना, main topic. Again workout at home क्यों फेम-, क्यों इतना फेमस हो रहा है, खुद सोचो आप। जिम नहीं जाना पड़ेगा आपको, जिम की इन्वेस्टमेंट नहीं करनी पड़ेगी, आप घर पे सीख सकते हो, है ना। स्टमक फैट हमने ले ही लिया है, लूज वेट, है ना, लूज वेट, गेन वेट, समझ रहे हो। तो ऐसे ही और बाकी चैनल भी देखोगे और उसे ऐसे ही क्या करोगे, देखो आर्म साइज, आर्म्स, है ना, ग्रो आर्म्स, अगेन अच्छा टॉपिक है, आर्म्स का साइज कैसे ग्रो किया जाए, राइट। तो इसके अराउंड आप सारी वीडियोस बना सकते हो, ठीक है। तो एक तो तरीका ये हो गया जहां से आप बाकी वीडियोस भी देख देख के यहां से निकाल लोगे कि कैसे आप बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड आपके पास कंटेंट आ जाएगा। दूसरी चीज आपको जाना है कोरा पे, है ना, कोरा पे जाओ और यहाँ पे आप सर्च करो टॉपिक बॉडी बिल्डिंग, ठीक है। अब जैसे ही सर्च करोगे बॉडी बिल्डिंग, आपको बड़े सारे यहाँ पे लोगों के सवाल दिखेंगे। How long did it take to get abs, देखो ये टॉपिक हो गया, ठीक है। देखो मैंने लिख दिया टाइम टू गेट एब्स, और नीचे आओ, how do get toned arms, but ये विमेन के लिए। अगला देखोगे diet for lean body building, देखो डाइट के बारे में ऊपर हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, तो इसको हम छोड़ देंगे। और does you get feel when you lose ton of weight, can initial transformation, देखो भाई ट्रांसफॉर्मेशन की वीडियो है, है ना, तो आप यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन से रिलेटेड वीडियोस बना सकते हो।
What is like to have a six pack ab, golden rules of gym, right. तो ऊपर हमने जिम मिस्टेक्स की बात की थी, तो अब देखो दो वीडियो, एक होगी जिम मिस्टेक्स और एक हो गया 5 रूल्स या 6 रूल्स टू फॉलो, है ना। तो दो तीन वीडियोस इसके ऊपर बन जाएँगे। How long can I squat before I go, before it become dangerous. देखो स्क्वाट के बारे में है, राइट, तो यहाँ पे स्क्वाट लिख लो। What do workout daily, how did John Cena get so big without steroids. अब देखो एक स्टेरॉइड्स के ऊपर है, है ना, तो, तो एक आप बना लो स्टेरॉइड्स के ऊपर कि क्यों स्टेरॉइड्स यूज नहीं करनी चाहिए, क्या क्या स्टेरॉइड्स के, अ, you know, अ, वो हैं, डीमेरिट्स हैं। आप प्लस एक और वीडियो बना सकते हो जिसमें आप दे दो 5 एग्जाम्पल कि जिन लोगों ने स्टेरॉइड्स यूज किए और उनसे क्या क्या उनको इफेक्ट पड़ा, negative effect, gain muscle, right. तो गेन मसल, अभी देख रहे हो अभी 18-19 टॉपिक इकट्ठे हो गए, इनके सब टॉपिक पे जाऊँ तो 50-70 वीडियो का काम तो यहीं से हो गया। 50-70 वीडियो का काम यहाँ पे झ-, झट से 10 मिनट के अंदर हो गया बिना किसी मेहनत के। और ये जस्ट अभी हमने 2 टूल यूज किए, समझ रहे हो। तो अभी तो हमने ये क्या यूज किया था, यहाँ पे बॉडी बिल्डिंग लिखा था, अब देखो इतने सारे हमारे पास ऑलरेडी आ गए। सिमिलरली आप क्या कर सकते हो, आंसर द पब्लिक पे जाओ, है ना, और यहाँ पे सीधे लिखो बॉडी बिल्डिंग। अब जैसे ही बॉडी बिल्डिंग लिखोगे बड़े सारे सवाल आ जाएँगे आपके पास। देखो यहाँ पे सवाल आ गए, अभी आ जाएँगे 2 मिनट में। अब इन सवालों को पढ़ोगे तो यहाँ से और कंटेंट आइडियाज आ जाएँगे आपके पास, ठीक है। सिंपल सवाल पढ़ने हैं और देखो यहाँ पे इतने सारे कंटेंट आइडियाज आ गए। जैसे ये रहा, how, how body building changed my life, how body building works, how body building has changed, how body building started, ठीक है। तो हर किसी पे आप क्या कर सकते हो, कंटेंट बना सकते हो। अब देखो इतने सारे question, body building, how much cardio, देखो कार्डियो कितना करना चाहिए, अगेन ये एक टॉपिक हो गया आपके पास। Body building how many calories, तो देखो कितना मस्त मस्त यहाँ पे देखो वो आ रहा है, कार्डियो कैलोरीज, देख रहे हो। यहाँ से कोई भी नीश हो, अभी जो मैं आपको स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ इससे आप बहुत सारा कंटेंट ढूंढ सकते हो जिसपे आप वीडियोस बना सकते हो। कमी ही नहीं है कंटेंट की, इतना कंटेंट है। Can body building make you taller, can body building cause depression, can body building kill you, can body building stunt your growth, can body building cause heart problems. अब इन सबसे रिलेटेड आप वीडियोस बना सकते हो। बताओ कंटेंट की कमी है ही नहीं, राइट। तो ये सारे टॉपिक देखो, इस पे आप वीडियोस बना लो, क्या दिक्कत है, इतना सारे टॉपिक है।
एक और चीज जो आप यूज कर सकते हो वो है कीवर्ड शीटर। इस पे क्या करना है, अगेन कीवर्ड आइडियाज पे जाना है और अपना मेन कीवर्ड बॉडी बिल्डिंग और बटन क्लिक करो। अब देखो हजारों कीवर्ड आपको यहाँ से मिलेंगे जिन पे आप अगेन कंटेंट बना सकते हो। देखो बॉडी बिल्डिंग वॉलपेपर, देखो कितने सारे आ गए, कंटेंट की कमी है ही नहीं। देखो बहुत सारे आ गए keyword, body building motivation, body building poster, recipes, supplement, देख रहे हो कितने सारे कंटेंट हैं। Body building water bottle, yoga routine, India store, देखो इतने सारे कीवर्ड इसने आपको जनरेट करके दे दिए। देखो 280 के कीवर्ड दे चुका है ऑलरेडी। देखो 350 से ज्यादा कीवर्ड अभी तक ये टूल हमें दे चुका है, जिसके अराउंड मैं कंटेंट बना सकता हूं। देख रहे हो कितने ज्यादा कीवर्ड आइडियाज हैं जो कि आप यूज कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे अगर स्टॉप कर देता हूं मैं, क्योंकि आते ही जा रहे हैं। अब यहाँ पे देखो ये सारे आप पढ़ सकते हो, body building transformation quotes, body building shoulder quotes, body building quotes, motivational quotes. ऊपर से जाओगे तो देखो body building website, weight gain, देखो वेट गेन के ऊपर बना सकता हूं, बॉडी बिल्डिंग विटामिन के ऊपर बना सकता हूं, बॉडी बिल्डिंग वेस्ट, तो आप बॉडी बिल्डिंग के क्या क्लोथिंग होनी चाहिए, क्या एक्सरसाइज क्लोथिंग होनी चाहिए, डाइट के ऊपर है। तो देख रहे हो इतने सारे टॉपिक हैं जिसके ऊपर हम वीडियो बना सकते हैं, बहुत ही आसान, ठीक है। तो जैसे मैंने शीट बनाई, सारे आप आइडियाज ढूंढो, इस शीट में लिखो और इनके अराउंड आप वीडियो बनाओ। अब एक और टूल है जो हम यूज कर सकते हैं, वो है गूगल कीवर्ड प्लानर। अब कीवर्ड प्लानर, ये गूगल एड अकाउंट कैसे बनाना है ये मैं आपको किसी और वीडियो में बताऊंगा। अभी जस्ट मैं आपको टूल दिखा दे रहा हूं। तो अभी मैं गूगल एड्स के अंदर लॉग इन हूं। आपको यहाँ जाना है टूल्स एंड सेटिंग्स में और आपको जाना है कीवर्ड प्लानर पे, ठीक है। तो जैसे ही आप कीवर्ड प्लानर पे जाओगे, यहां से सिंपल कर दो get started, discover new keyword और यहां पे लिखो बॉडी बिल्डिंग और यहां से कर दो गेट रिजल्ट्स। अब जैसे आप गेट रिजल्ट्स करोगे, देखो आपको बड़े सारे कीवर्ड रिकमेंड होंगे और यहाँ पे 100 है, इसको कर दो 500, ठीक है। देखो बॉडी बिल्डिंग इतने सारे, बॉडी बिल्डिंग डाइट है, protein foods for body building, body building workouts, natural body building, body building gym, देख रहे हो कितने सारे टॉपिक हैं। बिगेस्ट बॉडी बिल्डर, अब देखो यहाँ पे एक सिंपल काम करो, जैसे थे ना बॉडी बिल्डिंग वर्कआउट्स, इसको कॉपी करो और यहाँ पे उसको पेस्ट कर दो और यहाँ कर दो गेट रिजल्ट्स। अब जैसे इसको पेस्ट करोगे देखो body building exercises, body building tips, abs workout, body building, body builder back, body building workout plan, back workout, body building, body building training, body building for beginner, shoulder workout, body building. देखो कितने सारे टॉपिक आ गए। इन सब टॉपिक्स पे आप वीडियो बना सकते हो, ठीक है। तो इन सब कीवर्ड्स को कहां लिख लोगे, यहां, और देन इनके अराउंड क्या करोगे, वीडियोस बनाना स्टार्ट, ठीक है। देखो जी, कंसिस्टेंटली मेहनत करोगे तो चैनल गारंटीड आपका ग्रो होगा। और फिर हम सीखेंगे कि कैसे आप चैनल से पैसे कमा सकते हो। एड से पैसे कमाना तो सबसे बेवकूफी का काम है। अगर आप देखोगे तो मैं अपने एड पे, चैनल पे एड चलाता भी नहीं हूं, राइट। तो अब देखोगे आप कि क्या-क्या और तरीके हैं आपके पास to make money from your YouTube channel, ठीक है। तो जैसे मैंने आज आपको आइडियाज दिखाए, ऐसे आप अपने चैनल के लिए कंटेंट ढूंढ सकते हो और उसके अराउंड कंटेंट बना सकते हो, ठीक है जी। Thank you so much for watching this video.